सभी मीन राशि के दर्शकों, आप ही के लिए आज एक ये SPECIAL VIDEO लेकर के आया हूँ। महत्वपूर्ण फल है। मीन राशि के स्वामी ग्रह देव गुरु बृहस्पति होते हैं। आपके लिए वर्ष 2023 में किस प्रकार से घटनाएं घटित होंगी, आपको कौन सा ग्रह पैसा देगा और कौन सा ग्रह आपके कार्य में बाधा उत्पन्न कर सकता है, यही सभी विषयों पर आज मैं आपसे चर्चा करूंगा। इसलिए वीडियो को पूरा सुने, अंत तक सुने, काफ़ी कुछ सीखने समझने को भी मिलेगा, क्योंकि मेरी वीडियो खाली आपके लिए वीडियो बनाने का काम नहीं करती हैं, दिखाने का, मैं समझाने की भी कोशिश करता हूँ लॉजिकल वे में। अभी आपके सामने एक डिस्प्ले में Kundli दिखाई दे रही है। इस Kundli में जहाँ 12 नंबर लिखा है वो है आपका प्रथम भाव, आपका शरीर, जहाँ आप जन्म लेते हैं, जहाँ आप इस दुनिया में आते हैं। और जहाँ लिखा है 1 नंबर, वो है आपका द्वितीय स्थान, दूसरा स्थान मतलब आपका धन का स्थान, आपकी पैसे की जिम्मेदारी वो ली है मंगल ग्रह ने, क्योंकि 1 नंबर का मतलब हो गया मेष राशि, और मेष राशि के स्वामी देव मंगल होते हैं। अब ऐसी स्थिति में आपके लिए जो बदलाव रहेंगे वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी निर्णायक रहेंगे, और पूरे वर्ष भर मंगल को ही आपको पैसा देना है। मंगलदेव कहेंगे कि भाई मेरे से आप, आप पैसा ले सकते हो, मैं देना चाहता हूं। तो अब किस डेट में क्या होगा ये चर्चा करेंगे। यदि वीडियो अच्छी लगती है तो उसको और लोगों तक पहुंचाना, ये मैं आपसे कहना चाहता हूं, ताकि सब लोग अपने वर्ष की स्थिति को समझ सकें, बहुत ज़रूरी है। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि इस दुनिया में सरवाइव करना आसान काम नहीं है। कदम कदम पर चुनौतियां हैं, कदम कदम पर कांटे हैं, इन कांटों से बचना है। दुनिया के लोग बड़े अच्छे भी हैं, जालिम भी हैं, वो तुम्हारे दर्द को, दुख को रो रो कर पूछेंगे और हंस हंस कर सारी दुनिया को बताएंगे। ऐसे भी लोग हैं। ये यथार्थ सत्य है जो मैं आपको बोल रहा हूँ, ऐसा होता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। मैं एज ए एस्ट्रोलॉजर, मेरे पास हर प्रकार के लोग आते हैं। आपको सिर्फ अपने लक्ष्य की ओर फोकस करना है। आपकी आत्मा जिस कार्य को करने के लिए ये कहे कि नहीं ये गलत है, अनुचित है, मुझे ये नहीं करना चाहिए, तो उसको कदापि मत करिएगा। आपकी आत्मा ये कहे कि नहीं मेरे को ट्राई करना चाहिए, ऐसा करने से किसी का अहित नहीं होगा, तो आप ज़रूर करें, चाहे दुनिया मना करती रहे।
जब तक आपका अंतर्मन आपको ये अलाउ नहीं करता, बहुत से लोग क्या होते हैं, स्वार्थ के वशीभूत होकर के कार्य करते हैं। उनको पता है यह कि मैं इस काम को करूंगा तो इससे किसी को नुकसान हो सकता है, ठेस पहुंच सकती है, किसी की आत्मा दुख सकती है, पर वो टेम्परेरी हमारा जो अंतर्मन होता है वो उसको स्वीकार नहीं करता, क्योंकि हम स्वार्थ के वशीभूत होकर के काम कर रहे होते हैं। हमारे सामने, हमारी आंखों के सामने एक स्वार्थ की चद्दर आ जाती है और वो हमें ढक लेती है और हम कर देते हैं। पर ऐसा पैसा, ऐसा किया हुआ कार्य वो यहीं इस भूलोक भविष्य में ही हमें भुगतना पड़ता है। इसलिए लोग कह देते हैं स्वर्ग नर्क ये वो सब कुछ यहीं है, सब यहीं है। कोई भी इस दुनिया में ऐसा एक व्यक्ति नहीं है जो ये कह दे कि मैं खुश हूं, क्योंकि ग्रहों में भी आपस में खींचतान चलती रहती है। ग्रह भी एक दूसरे की टांग खींचते हैं। अगर पांच अशुभ ग्रह हैं तो चार शुभ हैं। शुभ अशुभ की खींचते हैं टांगों को तो अशुभ शुभ की। ये तो शुरू से चला आ रहा है। हर व्यक्ति के सपोर्टर होते हैं तो उसके एंटी भी लोग होते हैं। एक से एक विद्वान बैठे हैं तो एक से एक कपटी भी बैठे हैं। हर चीज का उल्टा है, हर चीज का पर्यायवाची है। इसलिए जितने भी जातक अभी मीन के मुझे सुन रहे हैं, आपकी राशि के स्वामी तो बहुत पावरफुल स्थिति में आ रहे हैं, इसमें किसी प्रकार का कोई दो मत नहीं है। दिनांक 22 अप्रैल 2023 से स्वयं पैसे के घर पर आकर के Kundli मार देंगे देवगुरु। बोलेंगे भाई पैसा तो देना है खैर मंगल को, पर मैं धन का कारक हूं, मेरे पास धन की का एक्स्ट्रा डिपार्टमेंट है और मैं आ जाऊंगा एक नंबर में, जहां एक नंबर वर्ड लिखा है न्यूमेरिक, वहां गुरुदेव आ जाएंगे 22 अप्रैल को। बोलेंगे अब मैं यहां बैठ गया और मैं राशि का स्वामी भी हूं, अब अब मैं दूंगा पैसा। और मंगल बोलेंगे कि महाराज आप महामंत्री हैं, मैं सेनापति हूं, मुझे भी आपकी Kundli के लिए, आपकी राशि के लिए पैसा ही देना है। तो बोलेंगे ठीक है मिल के देते हैं। तो मंगल कौन कौन सी तारीखों में किस प्रकार से देंगे ये अब सुन लीजिए। आपके लिए जो वर्ष की शुरुआत होगी यह मिली जुली रहेगी, मतलब ना अच्छी है ना बुरी है। धन के दृष्टिकोण से एवरेज पैसा आपको आता रहेगा इस जनवरी के महीने में, यह मैं आपसे कहना चाहूंगा। फरवरी के महीने में आपकी जो आर्थिक स्थिति है वो सामान्य ही रहेगी, उस पर भी मेरे को कोई कष्ट संकट नहीं दिखाई पड़ता। मार्च के महीने में जो आपकी आर्थिक स्थिति रहेगी उसमें बदलाव आएंगे, क्योंकि मंगल ग्रह मिथुन राशि में चले जाएंगे पैसे को लेकर के। जहां पे तीन नंबर लिखा है इस Kundli में डिस्प्ले में, वहां आ जाएंगे सुखों के घर में। अब यहां मंगल का आना 12 मार्च को, तो ये पैसे वगैरह के संसाधनों में बढ़ोतरी करने का काम करेंगे कैरियर के माध्यम से। जिस भी क्षेत्र में आप हैं, कार्य करते हैं, आपको उसमें उन्नति के मार्ग बनेंगे। कुछ रुका हुआ फंसा हुआ जो धन है वो यहाँ पर आने का योग बनेगा, ऐसा आपकी पत्रिका इशारा कर रही है। इसके अलावा फिर ये स्थिति आपकी मार्च के महीने में ऐसी बनी रहेगी जो मैंने भी आपको बताया। बुध ग्रह जरूर एक यहाँ पर आपको सहयोग करेंगे और इनका जो सहयोगी समय रहेगा वो 31 मार्च से चालू होगा और दिनांक 21 अप्रैल तक ये आपको अच्छा खासा सहयोग करेंगे। खैर मैं अगर बात करूं बुध की कि लॉन्ग टर्म कब तक करेंगे, तो 31 मार्च से लेके अप्रैल, मई और जून में 7 जून तक, इतने टाइम तक तो बुध भी आपको सपोर्ट करेंगे, इसमें कोई दो मत नहीं है। आपको जीवन साथी के सहयोग से आपके कार्य बनेंगे, ऐसा आपकी पत्रिका कहती है। मंगल ग्रह आपको अप्रैल में सपोर्ट कर रहे हैं, मंगल ग्रह आपको मार्च में 12 तारीख से सपोर्ट कर रहे हैं, मंगल ग्रह आपको मई के महीने में 10 तारीख तक सपोर्ट कर रहे हैं पैसे के लिए। 10 मई के बाद आप थोड़ा ध्यान बरतना, सावधान हो जाना। अब उसका क्या कारण है ये मैं आपको बता देता हूं। मंगल नीच हो जाएंगे और किसी भी ग्रह का नीच होना अच्छा नहीं होता। मंगल जैसा ग्रह जिसके पास पैसा है वही नीच हो जाए, उसके पास भाग्य है वही नीच हो जाए, और नीच भी होगा बुद्धि पर, तो धन की हानि होना और योजनाबद्ध तरीके से पैसा खर्च करना, अनायास व्यर्थ के खर्चों से बचना, ये मैं आपको विशेष रूप से कहना चाहता हूं अपने वीडियो के माध्यम से कि अब आपको थोड़ा सा केयरफुली काम करने की आवश्यकता दिखाई पड़ती है। और ये कब तक दिखाई देगी? जब तक मंगल ग्रह नीच रहेंगे। और मंगल का नीच का गोचर 10 मई से लेकर के पूरे जून के महीने में 30 जून तक रहेगा। यानी कि अब लगभग लगभग आपको 50 दिन तक ध्यान रखना है, सावधान रहना है, क्योंकि 45-50 दिन ही जो गोचर होता है मंगल का एक राशि में रहता है। 30 जून को ये जैसे ही राशि परिवर्तन मंगल का सिंह के अंदर होगा और ये छठे भाव में चले जाएंगे। ये गोचर भी अच्छा नहीं है, ये भी भाग्य को रोकेगा और ये धन की स्थिति को भी कमज़ोर करेगा। तो ऐसे में आपको जुलाई में और अगस्त में 18 तारीख तक थोड़ा सावधान रहना है। 18 अगस्त के बाद में फिर एक बार फाइनेंशियल गेन बड़े व्यापक स्तर पर होंगे। पर ऐसा नहीं है कि कोई आप बहुत डाउन आ जाओगे या आपका हाथ बहुत टाइट हो जाएगा, उस ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। और उसका कारण है कि आपको स्वयं 22 अप्रैल 2023 से देवगुरु बृहस्पति बहुत सपोर्ट करेंगे फाइनेंशियल। इसका क्या कारण है वो वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बताया था। अब मंगल ग्रह जब कन्या में होते हैं तो वहां से इनकी दृष्टि खुद पैसे के घर पर आएगी, अष्टम। फिर ये सितंबर के महीने में भी इसी राशि में रहेंगे कन्या में, मतलब जहां पर 6 नंबर लिखा है इस Kundli में वहां पर रहेंगे ये मंगलदेव। अक्टूबर में इनका 3 तारीख को राशि परिवर्तन हो जाएगा। अब 3 अक्टूबर को ये जो राशि परिवर्तन हो रहा है तुला के अंदर, हो तो मित्र राशि में रहा है पर ये इतना शुभ नहीं है, इसलिए फिर अब आपको थोड़ा ध्यान रहना है। 3 अक्टूबर से लेकर के और 16 नवंबर 2023 तक इस टाइम पीरियड में भी आपको धन के लेन देन सोच समझ के ध्यान से करने हैं। ये समय मेरी तरफ से रिकमेंडेड नहीं है। अब 16 नवंबर से और जो ईयर एंड तक की जो ग्रह स्थिति रहेगी वो बहुत बढ़िया है। उस टाइम पीरियड में एक तो स्वयं आपके पैसे के स्वामी भाग्य पे रहेंगे और वो भी स्वग्रही। जी हाँ, स्वग्रही का मतलब अपनी खुद की राशि में जहां पर 8 नंबर लिखा है वहां रहेंगे, भाग्य स्थान में यहां पर आ जाएंगे। अच्छी स्थिति है, ये मैं आपसे कह सकता हूं। तो दोस्तों ये है आपका ग्रह गोचर। अगर आप हमसे वार्षिक राशिफल बनवाना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। तकरीबन पूरा का पूरा साल मीन राशि वालों के लिए आर्थिक रूप से अच्छा है। Kundli बनवाने के लिए, दिखाने के लिए, पूजा पाठ के लिए, रत्नों के लिए भी संपर्क कर सकते हैं। एक बार पुनः आगामी कार्यक्रम में उपस्थित होऊंगा। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।